दारा 370 हटने के बाद लदाख में चुनाओ हुए तो इंडिया गडवन्दन ने बीजेपी को पीछे छोड़ दिया लदाख परसदी चुनाओ के 26 सीटों के लिए चुनाओ हुए जिसमें कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस ने बीजेपी को पीछे छोड़ दिया है 22 सीटों पर आये चुनाओ परनाम में कॉंग्रेस ने आठ और नेशनल कॉंफरेंस ने 11 सीटों पर जीत हासिल की है वहीं बीजेपी को दो और निर्दली उमिदवार को एक सीट पर जीत मिली है लदाग परसदी चुनाओ में इंडिया गडबंदन ने बीजेपी को पीछे छोड़ा तो पीडिवी चीफ महबूबा मुफ्ती ने खुशी जाहिर की है हाला कि PDP ने चुनाओ नहीं लड़ा था लेकिन महभूबा मुफ्ती भी इंडिया गटबंदन का हिस्सा है और अब उन्होंने इंडिया गटबंदन की जीत पर खुशी जाहिर की है महभूबा मुफ्ती ने कहा कि नेस्नल कॉन्फरेंस और कॉंग्रेस जैसी दर्म निर्पेक्ष पार्टियों को कारगिल में जीत दर्च करते देखकर खुशी हुई गौरतलवे की पिछले महीने की शुरुवात में लदाख परशासन ने सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद कारगिल शेतर में पांच में लएएच डीसी के चुनाओं के लिए नए कारिकरम की गोशना की थी अधिसूचना तब आई जब सुप्रीम कोर्ट ने आगाबी चुनाओं के लिए नेस्नल कॉंफरेंस के पार्टी चिन्द को बहाल करते हुए केंदर शासित प्रदेश परशासन की पिछली चुनाओ अधिसूचना को भी रत कर दिया क्योंकि नेस्नल कॉंफरेंस के उम्मीदवार नामांकन दाखिल करने में सक्षम नहीं थे अधिसूचना के अंसार LAH DC की 26 सीटों के लिए 4 अक्टूबर को चुनाओ हुए थे जहां भाजपा के साथ कड़ा मुकाबला है पिछले चुनाओ में एक सीट जितने वाली और बाद में PDP के दो पार्सनों के पार्टी में शामिल होने के बाद अपनी सीटों के संख्या तीन तक पहुचाने वाली भाजपा ने इस बार 17 उमीदवार उतारे थे आम आदमी पार्टी ने चार सीटों पर अपनी किस्मत आजमाई जबकि 25 निदली भी चुनावी मैदान में थे नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24